तो दोस्तों अगर आप सब अपने YouTube channel को क्रोम ब्राउजर पे डैशबोर्ड में ओपन करते हो फिर आपको ऊपर साइड में ये warning strike देखने को मिलता है, जो कि ये कभी हटता ही नहीं है, लाइफ टाइम तक हमारे चैनल पर रहता है। अगर एक बार हमारे चैनल पे warning strike आ जाता है तो। पर अब ऐसा नहीं है, YouTube ने एक गलती माफ किया है, अब आप warning strike को भी रिमूव कर सकते हो। रिमूव कैसे करना है warning strike को, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो को आप पूरा जरूर से देखना। बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगा जिससे आप सब आसानी से अपने चैनल की warning strike को रिमूव कर सकते हो। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए warning strike kaise hataye वो जानते हैं बिना किसी इंट्रो के। बाय the way पिछले वीडियो में फर्स्ट कमेंट करने वाले ये है, तो मैंने इनके चैनल को अपने कम्युनिटी टैब में लगा दिया है, तो आप सब जाओ जाके सपोर्ट करो। तो अगर आप सभी अपने चैनल को प्रमोट करवाना चाहते हैं तो आप मेरे वीडियो में फर्स्ट कमेंट करो। अगर आप फर्स्ट कमेंट कर देते हैं मेरे वीडियो में तो आपके भी मैं चैनल को इसी तरह से प्रमोट कर दूंगा। बाकी बात अब आते हैं अपने टॉपिक की ओर कि warning strike को kaise hataye, वो जानने के लिए हमें चलना पड़ेगा मोबाइल के स्क्रीन पे। तो चलिए चलते हैं। तो दोस्तों उसके लिए आप लोगों को अपने मोबाइल में रहे किसी भी ब्राउजर को ओपन कर लेना है एंड उसके बाद आपको सर्च करना है studio dot youtube dot com. जब आप ये सर्च कर दोगे तो आपका चैनल डैशबोर्ड पे इस तरह से ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको ऊपर साइड में चैनल वायलेशन करके active community guideline strike दिखाएंगे, जो कि वार्निंग होगा। तो warning strike को हटाने के लिए आप लोगों को वार्निंग पे क्लिक कर देना है। वार्निंग पे क्लिक कर देने के बाद आप लोगों को यहाँ पे काफी सारा ऑप्शन बताएंगे कि आपके चैनल पे कब आया था और आपके चैनल पे warning strike कब एक्सपायर हुआ था। तो देख सकते हैं इस चैनल पे 2022 9 जनवरी को ही warning strike एक्सपायर हुआ है, बट अब तक नहीं हटा है। ये ऑटोमेटिक से हटता नहीं है, आपको हटाना पड़ता है। हटाने के लिए आपको नीचे साइड में थ्री डॉट का ऑप्शन देखने को मिलेंगे या फिर टेक एक्शन का ऑप्शन देखने को मिलेंगे, तो आप बस क्लिक कर देना। क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पे काफी सारा ऑप्शन मिलेंगे, तो आपको करना कुछ नहीं है, आपको बस ऊपर आना है। जब आप ऊपर आओगे तो आपको सेकेंड नंबर में जो ये ऑप्शन आ रहा है लुक एट your content का, तो आप लोगों को इसी ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जब आप इस ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे उसके बाद आपको यहाँ पे काफी सारा ऑप्शन आएंगे, तो आपको इसको इग्नोर करना है, डायरेक्ट आपको टेक एक्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद अगर आप अपने चैनल से warning strike को हटाना चाहते हैं फिर आपको ट्रेनिंग को कंप्लीट करना पड़ेगा। ट्रेनिंग को कंप्लीट करने के लिए आप लोगों को टेक ट्रेनिंग का ऑप्शन देखने को मिलेंगे, तो उस पर क्लिक कर देना। जब आप क्लिक कर दोगे तो अब आपको यहाँ पे सात क्वेश्चन का आंसर देना है। तो अब आप लोगों के माइंड में ये सवाल आ रहा होगा कि अगर हम सातों क्वेश्चन का आंसर गलत दे देंगे तो क्या होगा और हमें सही आंसर पता कैसे चलेगा। तो भैया आपको मैं सब कुछ बताऊंगा, तो आप बस वीडियो को लाइक करके वीडियो को पूरा जरूर से देखते रहिए। तो देखो क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको नीचे साइड में नेक्स्ट का आइकन देखने को मिलेंगे, तो आप लोगों को नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो क्वेश्चन को पढ़ो। अगर आपको लगता है कि इस क्वेश्चन का आंसर ये है तो आपको दो ऑप्शन नीचे मिल रहे होंगे, तो आप लोग इन दोनों ऑप्शन में से कोई सा भी एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना। एंड उसके बाद अगर आपको लगता है कि मेरा आंसर गलत है या फिर मेरा आंसर गलत हो जाएगा तो क्या होगा, तो उसके लिए आपको घबराना नहीं है। आपको जो दो ऑप्शन मिल रहा है उन दोनों ऑप्शन में से कोई सा भी एक ऑप्शन पे आप बस क्लिक कर दो। क्लिक कर देने के बाद आपको नीचे साइड में चेक का बटन देखने को मिलेंगे, तो आप चेक पे क्लिक कर देना। जब आप चेक पे क्लिक कर दोगे तो आपको यहीं पे बता देगा कि आपका जवाब सही है या फिर गलत है। अगर आपका जवाब गलत है तो आप ट्राई अगेन पे क्लिक करना एंड अगला ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना। अगला ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा जवाब सही है। तो आप इसी तरह से आपको यहाँ पे जितना सारा क्वेश्चन आएंगे सभी क्वेश्चन का आंसर सेलेक्ट करना, चेक पे क्लिक कर देना, जवाब सही रहेगा तो आपको बता देगा, जवाब सही रहेगा तो आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट कर दोगे उसके बाद आपको यहाँ पे दूसरा ऑप्शन आ जाएगा, मतलब कि दूसरा क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो आप लोगों को बस पढ़ना भी नहीं है क्वेश्चन को, बस आप सेलेक्ट करना एंड चेक करना। चेक पे क्लिक कर दोगे आंसर सही रहेगा तो आप बस नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट कर देने के बाद अगला क्वेश्चन आ जाएगा, तो अब आप फिर फिर से आप यहाँ पे कोई सा भी ऑप्शन सेलेक्ट कर लो, चेक कर दो। चेक कर देने के बाद अगर आपका आंसर सही रहता है फिर आप फिर से आप नेक्स्ट पे क्लिक कर दो। नेक्स्ट पे क्लिक कर देने के बाद उसके बाद अगला क्वेश्चन आ जाएगा। अगला क्वेश्चन आ जाएगा तो फिर से हम यहाँ पर अगला ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे, चेक पे क्लिक कर देंगे। चेक पे क्लिक कर देने के बाद ये आंसर मेरा गलत है तो मैं क्या करूंगा, ट्राई अगेन पे क्लिक करूंगा। अब यहाँ पे नो वाले को सिलेक्ट करके यहाँ पे चेक पे क्लिक कर दूंगा। चेक पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन खुल जाएगा, तो हम क्या करेंगे, नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक कर देने के बाद अब आपको मैं थोड़ा सा बताना चाहता हूं कि अगर आप गलत आंसर दे दोगे तो कुछ नहीं होगा। आपको यहाँ पे बता देगा, चेक पे क्लिक करोगे तो आपको बता देगा कि आपका आंसर गलत है, तो आप सही आंसर सेलेक्ट करना एंड उसके बाद ही आप नेक्स्ट करना, जिस तरह से मैं कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं चेक पे क्लिक किया, आंसर सही है, अब मैं नेक्स्ट कर दूंगा। नेक्स्ट कर दूंगा। उसके बाद अगला आंसर आ जाएंगे। यहाँ पे ये से वाले क्वेश्चन में तीन आंसर आ रहे हैं, तो इसमें थोड़ा डिफिकल्टी होगा, हमें सही आंसर सेलेक्ट करना होगा। उसके लिए मैं चेक पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद देखता हूँ कि ये आंसर सही है कि नहीं है, तो ये वाला आंसर सही नहीं है, मैं ट्राई अगेन पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद अगला आंसर को सेलेक्ट करके मैं देखता हूँ कि ये आंसर सही है, ओ ये भी नहीं सही है, तो यहाँ पे मैं अगला को सेलेक्ट करता हूँ, ये तो सही है होगा, ये लास्ट है, तो मैं चेक पे क्लिक किया तो ये सही है, सही होगा। उसके बाद हम नेक्स्ट कर देंगे, नेक्स्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन आ जाएगा और इस क्वेश्चन का भी तीन आंसर है, मतलब कि ये लास्ट वाला क्वेश्चन है। अब तो हमें क्या करना है, अब कोई सा भी ऑप्शन को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तीन ऑप्शन आ रहा है, तीनों में से जो कोई भी आप सेलेक्ट करना चाहे आप सेलेक्ट कर लेना एंड उसके बाद चेक पे क्लिक कर देना। चेक पे क्लिक करने के बाद मैं देखता हूँ कि आंसर सही है ये गलत है। तो यहाँ पे मैं ट्राई अगेन पे क्लिक करता हूँ, उसके बाद ये को देखता हूँ कि ये सही है कि नहीं सही है, तो ये भी सही नहीं है। मैं अगला आंसर को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसको इसको सेलेक्ट किया, उसके बाद मैं चेक पे क्लिक कर दूंगा, उसके बाद यहाँ पे ये सही है तो मैं नेक्स्ट कर दूंगा। नेक्स्ट कर दूंगा जब तो यहाँ पे कुछ अलग ऑप्शन आएंगे। यहाँ पे आपको बताएगा कि कितने टाइम बाद आपके चैनल से warning strike हटेगा। तो यहाँ पे बता रहा है, मैं आपको दिखा देता हूँ। नीचे आता हूँ थोड़ा सा तो देख सकते हो अप्रैल तेईस 2024 को इस चैनल से warning strike हट जाएगा और किस रीजन से इस चैनल पे warning strike आया है वो भी यहाँ पे बता रहा है। तो देख सकते हो इस चैनल पे हैरासमेंट एंड साइबर बुलिंग के कारण से इस चैनल पे warning strike आया है। तो अगर दोबारा से हैरासमेंट एंड साइबर बुलिंग के कारण से आपके चैनल पे warning strike आते हैं तो वो स्ट्राइक आपका नहीं हटेगा। बट अगर किसी और रीजन से आपके चैनल पे स्ट्राइक आएंगे तो फिर आप तीन महीने बाद इसी तरह से आप रिमूव कर सकते हैं। तो आपको ध्यान ये देना है कि जिस रीजन से अभी आपके चैनल पे आया था warning strike, अब उसी रीजन से दोबारा से आपके चैनल पे warning strike नहीं आना चाहिए। तो आप इस बात का ध्यान रखना। एंड उसके बाद आपको नीचे साइड में क्लोज ट्रेनिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो आप लोगों को करना क्या है, क्लोज ट्रेनिंग पे क्लिक कर देना है। क्लोज ट्रेनिंग पे क्लिक कर देने के बाद अब आप थोड़ा सा नीचे आओगे तो यहाँ पे भी भाई यही बताएगा कि ट्रेनिंग कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर कब आपने ट्रेनिंग कंप्लीट किया था और कब एक्सपायर होगा आपका warning strike, वो सब यहाँ पे बता देगा। तो आप लोगों को करना क्या है, अब इस साइड क्लोज का ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो अब आप लोगों को क्लोज पे क्लिक कर देना है। जब आप क्लोज पे क्लिक कर दोगे तो आपको जो डेट बताए होंगे उस डेट पे आपका warning strike हट जाएगा। तो आप इस तरह से warning strike को अपने चैनल से रिमूव कर सकते हो।
तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना एंड देखते रहिए RJ Tech 2M।